घर के मुख्य दरवाजे के सामने भूल से भी ना रखे ये चीजें दरिद्रता का कारण बनते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। वास्तुशास्त्र में घर के अंदर सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बनाने के उद्देश्य से कई महत्वपूर्ण उपाय बताए गए हैं। वास्तु के अनुसार घर के अंदर की हर एक वस्तु सकारात्मक और नकारात्मक ऊर्जा छोड़ती है। अगर उन्हें सही स्थान पर न रखा जाए तो ये घर में नकारात्मकता फैलाती है, जिसका असर घर की आर्थिक स्थिति पर पड़ता है और घर में क्लेश बढ़ता है। वही अगर उन्हें सही दिशा और सही स्थान पर रखा जाए तो ये घर में सकारात्मक ऊर्जा फैलाती है और घर में सुख और समृद्धि बनी रहती है। वास्तु के अनुसार घर का मुख्य द्वार सभी तरह की सुख समृद्धि और वैभव का प्रवेश द्वार होता है। लेकिन अगर इसकी दिशा गलत हो या फिर कुछ ऐसी चीजें इसके सामने रखी जाए जो नकारात्मक हो, तो इससे घर में क्लेश, दरिद्रता और बीमारियां भी प्रवेश करती है। इसी कारण वास्तुशास्त्र में घर के मुख्य द्वार को अधिक महत्व दिया गया है। वास्तु के अनुसार मुख्य द्वार के सामने कुछ चीजें नहीं होनी चाहिए। ये चीजें अशुभ तो होती ही है, साथ ही ये कई तरह की समस्याएं उत्पन्न करती है। इनका असर परिवार की महिलाओं पर, बड़े बुजुर्गों पर, मुख्य व्यक्ति के जीवन पर असर डालती है और इन्हें स्वास्थ्य के साथ ही आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। आइए जानते हैं घर के मुख्य द्वार के सामने कौन सी चीजें होना अशुभ माना गया है। लेकिन इससे पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि आप ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो देख सके। साथ ही वीडियो को लाइक कर दे, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं। नंबर एक, गंदे पानी का जमाव। वास्तु के अनुसार घर के मुख्य द्वार के सामने गंदे पानी का जमाव होना बड़ा ही अशुभ होता है। ये वास्तु दोष का कारण बनता है। साथ ही इस गंदे पानी में कई तरह के बैक्टीरिया पनपते हैं जो परिवार के सदस्यों को बीमार कर सकते हैं। इसलिए अगर घर के सामने गंदा पानी जमा होता है तो उसे तुरंत हटा देना चाहिए। वास्तु के अनुसार अगर ये जल का जमाव घर की पश्चिम दिशा की ओर हो तो धन के नुकसान और अपयश होने का डर लगा रहता है।
नंबर दो, कांटेदार पौधे। कई बार लोग घर की शोभा बढ़ाने के लिए घर के सामने कांटेदार पौधे रख देते हैं, लेकिन ऐसा करना बिल्कुल गलत है। मुख्य द्वार के सामने कांटेदार पौधे होना क्लेश निर्माण करता है। परिवार के सदस्यों में आपसी प्रेम कम होता है, साथ ही शत्रुओं की संख्या भी बढ़ती है। इसलिए घर के सामने कांटेदार पौधे ना रखें। घर के मुख्य द्वार के सामने तुलसी अथवा सुगंधित फूलों वाले पौधे अवश्य रखें। तीसरी बात, कूड़ेदान। कूड़ा डालने में आसानी हो, इसलिए कुछ लोग कूड़ेदान को मुख्य द्वार पर सटाकर रखते हैं अथवा इसे घर के सामने ही रख देते हैं, लेकिन वास्तु के अनुसार ये कष्टकारी होता है और धन की हानि का सूचक माना गया है। कूड़ेदान को उत्तर दिशा में भी नहीं रखना चाहिए, ये देवी लक्ष्मी की दिशा मानी गई है। नंबर चार, बिजली का खंबा। कई घरों के सामने बिजली का खंबा होता है, लेकिन वास्तु के अनुसार ये परिवार के सदस्यों की उन्नति में बाधक होता है। मुख्य द्वार के सामने खंबा होना तो बहुत ही हानिकारक होता है, इसलिए मुख्य द्वार बनाते समय ये चीजें ध्यान में रखें। पांचवी बात, पेड़ पौधे। घर के मुख्य द्वार के सामने घने पेड़ होने नहीं चाहिए, इससे वास्तु दोष उत्पन्न होता है। साथ ही इससे सूर्य प्रकाश घर में प्रवेश नहीं कर पाता। प्रातः काल में घर के मुख्य द्वार से सूर्य प्रकाश घर में प्रवेश करना चाहिए। ये स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से अच्छा तो होता ही है, साथ ही घर में सुख समृद्धि और शांति बनी रहती है। इसी कारण घर के मुख्य द्वार के सामने पेड़ होना शुभ माना नहीं जाता। छठी बात, बेल का ऊपर चढ़ना। घर के आगे से बेल का ऊपर चढ़ना शुभ माना नहीं जाता। वास्तु के अनुसार इससे विरोधियों और शत्रुओं की संख्या बढ़ती है और व्यक्ति के उन्नति में बाधा निर्माण होती है। नंबर सात, दहलीज। वास्तु के अनुसार मुख्य द्वार की दहलीज से ऊंची सड़क होना कष्टकारी होता है। वास्तु के अनुसार जिन पौधों में से हमेशा दूध की तरह सफेद रंग का तरल पदार्थ निकलता है तो उसे घर के मुख्य द्वार के सामने कभी नहीं लगाना चाहिए। मुख्य द्वार या घर के सामने कोई गड्ढा या कीचड़ नहीं होना चाहिए, ये शोककारक होता है।
इससे अशुभ समाचार की प्राप्ति होती है। घर के मुख्य द्वार के सामने मंदिर भी नहीं होना चाहिए। यदि घर के मुख्य द्वार के सामने मंदिर हो तो परेशानियां और संकटों से घिरे रहेंगे। मुख्य द्वार या घर के सामने सीढ़ी नहीं बनवानी चाहिए। इससे तरक्की में बाधा निर्माण होती है। बच्चों को पढ़ाई में सफलता नहीं मिलती। घर के मुख्य द्वार के ऊपर अन्य द्वार होना भी नुकसानदायक है। इससे धन का नाश होता है। घर के ऊपर पड़ रही छाया से छायावेद होता है। हालांकि ये देखना होता है कि घर के ऊपर किसकी छाया पड़ रही है और किस दिशा से और किस प्रहर में छाया होती है, उसी से लाभ या नुकसान का पता चलता है। मुख्य द्वार या घर के सामने कोई वृक्ष नहीं होना चाहिए। ये सभी कार्यों में बाधा उत्पन्न करता है। इससे बाल दोष भी होता है। तो दोस्तों, ये थी वो चीजें जो घर के सामने नहीं होनी चाहिए। अगर ये जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो आप देख सके। धन्यवाद।